हेलो गाईज आर यू रेड़ी देखिए मैं प्राविण कुमार केमस्ट्री लेक्च्टर आप सभी का अपक्स डिजिटल स्टुडियो में स्वागत करता हूं दोस्तों अपन चल रहे थे लास्ट क्लासिस के अंदर अपने फिजिकल केमस्ट्री से चप्टर स्टार्ट कर रह अब अपन दीखिए बढ़ते हैं परคार देख लिए थे फैले अपने वीफ में अपने अपने पर ने ुए पास एक आई थी वह आपके पास में थी to Llare Tee moatta और भरता के बारे में आपन बात कर चुके थे और NOr면 कर ली थी लेकिन अपन करने वाले थे नुर्मलतस से Li आप जानते हैं एक लीटर में उपस्तित विल्हाएं केanız का इぇ में ऊपेस्तित विल्हाएं कår संख्या मोलरता क्य अख थे हैं और 10,000 आपने मुट्याता आपके पास मैं डाफेन तक तो held फॉने यान् הצट वाकिज़ लग libre देखिए गाइस तो अपन आप यहां पर बात करने वाले हैं नॉर्मलता और नॉर्मलता से रिलेटेड़ कोश्चंस के बारे में हैं नॉर्मलता ताप पर निरबर करती है यह अपन बता चुके हैं बिकोज यहां भी आपने देखा कि आपके पास में वर्लियूम को कंसिडर किया गया जहां आयतन सामिल होगा बच्चों जहां आयतन आता है वो आपके पास में काई आपके टाप पर निरबर करेगी बिकोज वी डिरेक्टली प्रोपोर्शनल तो टी पीवी इक्वल्स तो एना टी वाहाँ चाल्स नियम से अपने देख लिया था जो अपना के लिए वन्त क्लास में पढ़ा हुआ है ओके देखिए गाईस रेडी है आप लोग तो कर दें सुरू नॉर्मलता पे किस तरह के क तो ठीक है क्योंकि नॉट्स वगेरा लिखने में ध्यान नहीं लगा ना बार बार कह रहा हूं सब कुछ मिलेगा आपको सारा पीडिएप में मिल जाएगा एजटी सारा मेट्रियल आपको मिलेगा बस आप तो कोश्चन पर फॉकस करो और यह देखिए पहला फॉस्ट कोश आयतन में उपस्तित है तो इस वीलियन की इस वीलियन की गाईज इस वीलियन की नॉर्मलता ग्याद कीजिए यह देखिए बहुत ही अच्छा सा कोश्चन एक सिंपल सा आप लोगों के लिए नॉर्मलता ग्याद कीजिए और आप लोग कर लेंगे देखिए गाईज आपको बता दूमें बहुत सारे स्टेंट्स पूसते भी कहते भी हैं कि सर ऐसे कोशन तो हो जाते हैं हमारे से और थोड़ा सा इस तरह से गुमा दिया जाए इस तरह के कोशन तो देखिए अगर आपका पूरा माइंड यहां लगा हुआ है पूरा ध्यान अपने अपना यहां लगा लगा तो एक भी कोशन ऐसा नहीं होगा जो तुम्हें नहीं आए सालुशन से विलियन चैप्टर से ठीक है जिए जिहान रखना जो कोशन तुम्हें आसानी से आ जाते हैं इसका वंदो तुम लोगों की महनत है तुम लोगों के आपने उस पर प्रैक्टिस की है इसलिए व जिस पर कार के कोशन से आप जजादा मेहनत करोगे वह आपकी फैवरेट कोशन बनते जाएंगे उस पे आप कोऊगे कि Steel इसी है जिस पर आप मेहनत नहीं करोगे थोड़ा सा टिपीकल लगने लग जाएंगे तो अपने को सब पर बराबर मैहनत करनी है ठीक हैं क्लियर तो आप जानते हैं गाइस क्या एन एक वल्ट तो आपके पास में होता है इस्मोल डबलू अपन एम एक बर मापको याद दिला दू आपने लास्ट क्लास में देखा था कि था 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 यहां आपको पता है क्या था आपके पास में नमबर ओफ एच आयन आपके पास में बताने की जरुवत तो नहीं है फिर भी मैं एक बार बता दू विकोज आपको आता है पहले से क्या बार बार बताना कि एन जो है नॉर्मल ता को प्रदर्शित कर रहा है यहां पे नॉर्मल ता को एम जो है आपके पास में क्या है यह आपके पास में अनुभार है विले का अनुभार यह हो गया आपके विले का अनुभार राइट ठीक है गाईस और देखिए यह आपके पास में डबलू जो है यह है विले का भार जो आपको कोश्चन में दिया वा रहता है यहां आपको question में दिया गया है 4 gram विले का भार ओके good और देखिए V जो है आपके पास में यह है Willian का आईतन जो आपको दिया गया question में 500 ml देखेगा यह आपके पास में यहाँ पे Willian का आईतन है और यह आपको question में दिया गया है clear तो देखिए सारी चीज़ें आपके पास में आपको पता है कि कौन क्या इसमें W क्या है M कितना है H कितना है आपके पास V कितना है सब चीज़ें अपन यहाँ question की फॉर्मुले में यदि put up कर दे तो आपके पास आपका जो answer है वो आ जाएगा clear guys तो देखिए करें यहाँ पर शुरू अपन तो देखिएगा इस question के लिए अपन यहाँ पर value रखते है यह देखिए next अपन slide ले ले देख इसमें अपन ने value रखी क्या यह अपन ने रखा M sorry N normal था अपन यहाँ पर find out कर रहे है guys देखिए normal था तो यहाँ आपन बात कर रहे है नॉर्मलता से related N से related तो देखिएगा N equal to N equal to W कितना दियावा था 4 अपन कितना होता है न यह पर लास्ट क्लास में बहुत सारे question किये थे आपके पास में पर पर question थे जो question थे उसमें अपन ने देखा था वहाँ पर guys क्या था कि आपके पास में M जो आपके पास N A O H है उसका जो अनुभार है वो आपके पास कितना था 40 40 तो यह अपन ने यहाँ रख दिया इन्टू यह कितना है 1000 और कितना दियावा है 500 ml आपको दियावा है और इन्टू H I N या O H I N या 2 हो गया 1 देखिए इसी इसी फॉर्मूले में रखा है यहाँ N W यहाँ पर 4 रख दिया मैंने 40 इसका अनुभार हो गया आपके पास N A O H का 1000 V M L 500 M L था O H कितने हैं यहाँ पर आपके पास पर 1 तो देन यह रख दिया 1 clear तो देखिएगा आप guys से 20 कैंसिल 4 से 4 कैंसिल तो 1 by 5 यानि आपका अंसर आ गया 0.2 N नॉर्मूलिटी जो आपके पास में है नॉर्मलता जो है यह 0.2 आगे इस question के लिए clear है कर सकते हैं very good अब देखिए next question के बारे में बात करते हैं अपन यह अपना next question है जो आप लोगों के लिए है comment section के अंदर फटा फटा इधर मैं question complete करूँगा और देखना उधर से आपके answers मिलना start हो जाने चीए उधर से answer directly फटा फट answer आना चीए ठीक है copy pen साथ में लेके बैठे हो ना very good देखिए इधर आपकी screen पे आपके पास question होगा उधर से आपके answer का जवाब आना चीए फटा फट यह लीजिए आपके पास में question number 2 है 9.8 gram 9.8 gram h2so4 h2so4 500 ml आयतन में 500 ml आयतन में उपस्तित है या विलियन में उपस्तित है उपस्तित है तो इस विलियन की नॉर्मलता ज्याद कीजिये इस विलियन की नॉर्मलता ज्याद कीजिये ठीक है गाईस ready करो तो फटा फटा आंसर दो क्या आ रहा देखिए आंसर बताईए स्विलियन की नॉर्मलता आपको find out करनी है clear ओके देखिएगा यहां आपके पास में है यह लिजिए आपके पास n n equal to आपके पास में small w small m into thousand divide by v ml और यहां आपके पास में into number of h i n आपके पास में यहां आपके पास में है h i n या o h i n आपके पास में या आपके oxygen अंग valency factor या आपन n factor भी यहां पर कहते हैं तीनों को यहां पर तो देखिए गाई एन equal to दोस्तों क्या करेंगे n equal to 9.8 अब तो बोलो यार फटा फटा फट very good और m molarity के अंदर यह question था वहाँ m अपने निकाला था h 2 s o 4 के लिए कितना था 98 यह देखिएगा guys यह कर दिया आपने यहां 98 clear into यह आपका है thousand आपन यह आपके पास में आ गया 500 clear good और देखिएगा आपके पास h 2 s o 4 number of h i n कितने होंगे यहाँ पे h 2 s o 4 में 2 h 2 s o 4 में 2 h i n है आपके पास में देखिए यह point हटाया यहां से guys यह लेजिए बहुत ही simple सा काम किया point हटाया 0 लगाया 3 0 से 3 0 cancel 98 से 98 cancel 2 by 5 answer होगा 2 by 5 clear that means आपका answer आगया guys 0.4 n ओके यह देखिएगा आपके पास में आपका answer आचुका है 0.4 0.4 2 by 5 0.4 n clear आपको देखिएगा इस तरह से guys आप यहाँ पे questions को कर सकते हैं बहुत ही simple है और बहुत अच्छे तरीके से आप इन पे practice कर रहे हैं तो आप easily आप ऐसे questions को exam में कर लेंगे clear good अब देखिए question तीसरा जो third question है या फिर अपन दोनों में एक बार एक question में आपको last class मेरी याद आजाए क्योंकि अभी जो है अभी अपन पढ़ने वाले है normal था और एक अपन ने पढ़ लिया मोलरता तो दोनों में क्या संबंद है दोनों में क्या relation है तो दोनों में संबंद पढ़ना चाहरे हैं तो देखिए दोनों में यदि संबंद के लेकर करके मैं बात करूँ यहां पर दोनों में किस तरह का क्या relation होगा उससे पहले मुलारिटी जो मोलरता है उसका फॉर्मुला उसके सारे कीटम उसके जो इस्पिशल पॉइंट है वो भी आपके दिमाग में क्लिक करने चाहिए तो आप उसका रिवाइस जैसे देखेंगे फिर अपने नेक्स टॉपिक ले लेंगे दोनों में क्या संबंद है तो देखिए जो नेक्स्ट कॉष्ष्ण है उसको थोड़ा सा गुमा के और आपको यहां पर पर कॉष्ष्ण देते हैं थलका सा उसको त्विस्ट देखें क्या है कॉष्ण के अंदर लेखिए यह अपने लिखा थर्ड कोश्ट आपका कॉष्ण नंबर है थर्ड बहुत ही उनीक सा 450 ml विलियन में 450 ml विलियन में उपस्तित है तो इस विलियन की मोलर्ता ग्याद किजी है मोलर्ता ग्याद किजी अब देखेगा यहाँ पर यह आपके पास में question है clear देखेए आप जानते हैं क्या आपके पास में मोलर्ता m equal to क्या होता है small w upon small m into thousand upon v ml clear है आपके पास में यह आपके पास में हो गया v ml अब देखेगा यहाँ आपके पास में m यह जो है आपके पास में देखेए यहाँ जो m है capital M किसको represent कर रहा है आपके पास में मोलर्ता को रिपर्जेंट कर रहा है यहाँ आपको बार-बार बताने की आउशकता नहीं है आप जानते है capital M यहाँ मोलर्ता को रिपर्जेंट कर रहा है तो यह आपनने देख लिए आपके पास में यह मोलर्ता के लिए होता है अनुभार इसमोल एम जो है आपके पास में क्या है विलय का अनुभार कितना होता है चालिस यह लिजिए 40 इंटू यहां किया थाउजन और यह आपके पास में कितना दिया हुआ और आपके पास में 5 9's है 45 clear देखिएगा 9 4's है कितना होगे 36 तो m equal to आपके पास में आ गया 10 उपर तो आपके पास 10 अपोन क्या आ गया 36 तो आपके पास में आएगा 0.278 मुलारिटी यह आपके पास मॉलरता से रिलेटेड अंसर होगा clear है देखिए बहुत ही सिंपल सा कोशन था जिसके अंदर आपको यह आपके देखिएगा स्लेवस से आपकी बुक से रिलेटेड कोशन था और बेसी वुक से कि 5 ग्राम जो आपके पास पांच ग्राम एने युनिक सार एक important question आपके लिए क्या question है इस देखिएगा आपके लिए question है आपका question number four clear देखिए क्या है आपको यहां पर एक question है जिसके अंदर आपको ओलरता दी है clear है लेकिन आप से क्या पूछा जा रहा है वहां कि आपके पास में डबलू ये जो है आपके पास में बॉल्यक्त मईंड़ है इस से रीलेटेड़ कोसq को सबैक्टीक का ही का सबसक्राइब कि पूचल लिया यहां पर फ़ाइफ ग्राम लिया इधर की तरफ कितने घ्राम जिसमें question के लिए धियान लखना आपसे पूछा गया कि कितने g ग्राम Care का। 500 ml इनी 400 ml न आउज का वीलियन तयार करने के लिए उसमें मॉल sociology आपको दीवी है कितने रहे वहां जो आपके पास में aικά इस मॉल लठा का 400 ml NUH VILLION तयार करने ही तू कितने ग्राम देखे गाइस क्या है कितने ग्राम NUH की आवशकता होगी NUH की आवशकता होगी ओके यह आपके पास में कोशन है वही मौलर्था से रिलेटेड कोशन है बस थोड़ा सा इसको देखिए कोशन को थोड़ा सा हलका सा गुमया है यहाँ पर आवशकता होगी language को थोड़ा सा ओके देखिए गाइस बहुत ही सिंपल सा कोशन है यह भी आपके पास में आप जानते हैं क्या कि M मौलर्था इक्वल टू क्या होता आपके पास में small w upon small m into आपके पास में है thousand upon v ml clear है अच्छे से good देखिएगा यहाँ पर आपको बहुत इक्षा से clear है कि मौलर्था का जो फॉर्मूला है आपके पास में यह होता है और गईस इसमें भी आप जानते हैं यह भी आपको बहुत अच्छे से clear है कि यह जो आपके पास capital M है यह किसको को रिपर्जेंट कर रहा है है यहां लिख सकते हैं एक आपके पास में लांग को और गया और देखिए यह उसमॉल यहां पर M की बात कर रहे हैं यह जो आपके पास में यहां पर बात करें कि जो आपको स्मोल M नजर आ रहा है यह क्या है आपके पास में विले का अनुबहर है क्या है विले का अनुबहर ओके विले का अनुबहर और ध्यान रखना यह जो विले का आपको यहां पर ध्यान रखना यह तो देखिए ये जो है वी अपन जानते हैं ये विलियन का आइतन है ये तो क्या है आपके पास में विलियन का आइतन ये अपन पढ़ चुके हैं बहुत पार ये आपके पास में है विलियन का आइतन ये लिजी ए अपने पास में क्या हो जाएगा आपका अंसर किस तरह से यहां पर आपको सीधा यहां पर आपको करने की जुरुवत नहीं पड़ेगी और यहां कितना दियावा आपको 400 यह आपके पास में आपके सकते हैं कि यह जो है देखिएगा इसके अंदर आपके पास में यह 3030 से 2 और यह 30 क्या होगे अपने कैंसिल होगे clear तो देखिए अपने पास में यहां पचेगा 0.5 एकवल टू अपने पास में आगया क्या small w upon 4-4 जा कितने होगे 16 4-4 जा कितने होगे गाईज 16 ओके तो देखिएगा यह आपका आपके पास में अंसर आ गया w equal to कितना आएगा 8 gram यह लिए देखिएगा यह आपका w into 8 gram यह आपको एने ओच इतना एने ओच आपको आउशक होगा तो जो question आपसे पूचा है कितने एने ओच की आउशकता होगी आपको देखिए गाईज यहाँ यह आपके पास में इतने एने ओच की आपको आउशकता होगी clear है आपका अच्छे से तो देखिएगा इस तरह की question भी मोलर्ता से related आपको देखने को मिल सकते हैं जिसमें आपसे विले का भार पूछा जा सकता है आपसे मोलर्ता पूछी जा सकती है तो दोनों तरह के जिस अलग-अलग जो तरीके question बनते हैं वो मैंने आपको करवा दिया है अच्छे सा समझ में आभी गए होंगे ओके क्लीर है गाईज देखिए अब अपन देखते हैं गाईज क्या next देखिएगा यह अपने ले लिया next digital बोर्ड का मजा ही गाईज अलग है आप लोग तो जानते हैं ना बहुत मज़ा आ रहा देखिए क्योंकि जैसा ही अपने को बैक जाना हो यह लो सर कोशन नमबर फॉर एक बार फिर से बताना यह लो गाईज अब बोर्ड पर तो मिटा दिया हो ता पता ही नहीं लगता है ना यहां तो पीछे आप किसी ने का सर कोशन नमबर टू आपस बत है ध्यान रखना ओके